हेलो फ्रेंट्स अगर आपने तक मेरी यूट्यू चनल सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज मेरी यूट्यू चनल को सब्सक्राइब रूब कर लें तो आप हम बात करने वाले हैं लोको मोशन की यह MSC Geology 4 Semester का टॉपिक है तो सिल्प्सिस के हम बात करते हैं पहला है उनु सब्सक्राइब उंन के स्कलत तो निवर्चांड यहाँ पहले हैं पहले हैं तो पॉपिक का बात करूंट्स तो देली माध्य में पाए जाने वाले भीवि न ज conf क में उनके चलंग अलग अलग प्रकार के चलनल भी दिए पासे हैं जन्तु में जली माध्यं के अनुसार उनमें अनकुरन पाए आता है जली फना में तीन जोन होते हैं सर्फेस, मिडिल और बॉटम इसके एतरिक समुदुर में डीफ सी फना भी पाए आता है इन माध्यम में रहने वाली जंतों में मुख्य मश्लियों के बारे में यहां वड़न क्या रहा है क्या रहा है जली माध्यम में रहने वाली मश्लियों में विविन अनकुरन पायाते हैं इसमें जन्तु में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए विविन अंग होते हैं तता सरीर का अकार भी उच्छी प्रकार से होना चाहिए दूसरा है definition बात करने तो जली माध्यम में मशली के तेरने के एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक जाने को मशली का चलन कहाता है टाइप्स के हम बात करें यहाँ पर तो यह थी टाइप्स का होता है लोको मुसर पहला है एंगुली फॉर्मर लाइक इस प्रकार के चलन चलन्ज होते हैं वह होते हैं स्रिपेंटिव प्रकृति के इल में पाजाता है यह है इसको सेक्वेंटेट कार्टिक्शन के दौरा सरीर के हर तरफ पर मायोटोम्स पाजाते हैं मायोटोम्स पाजाते हैं एंड सेकेंड नमर जो है वह है ओस्ट्रा सी फॉर्मोर ट्रंक फिश लाइक यह है विग वैग जी है डवलू ए डवलू ए जी तो गती होते है यह है ट्रंक फिशेज में टेल के इसको लिंग एक्शन के द्वारा देखा गया है यह साधाना सभी पेशियों के अल्टरनेट कंट्रेक्शन से प्रिवित होने से बहुता है यह सरीर के एक तरह उपस्तित सेक्मेंटल पेशियों के द्वारा होता है इसे सरीर एक सोट सिरीज के क्रोश से पानी में आगे की और ढखेलती है और इसी प्रकार आगे बढ़ जाती है और तीसर नमर्ल जो है उससरो वह है करएंग सपर्म ऑेख जात करेंग्यिस पर्म जो होता है छनं के समान होता है ऐस प्रकार के चलं से मस्चली आगे बढ़ती है और सांथ में टैल रिजरान को साइड बाइस साइट के मूवमेंट से अगे बढ़ती है यह बीच का चलन कहलाता है चौर्ट नम्मर चलन जो है उस तो है इस पेसर बहुत सब्सक्राइब पहली बात करें जंपिंग की तो कुछ मश्लियां कुछ मश्लियां जो है छलांग लगाती है यह जंप एनेमी या फूड प्रोली जे इस से को लिए होता है समानता है मश्लियां तेजी से आगे की वार उठती हैं पानी की सताय पर सरीर के सरीर के मश्लर एक्षन के द्वारा यह तैरती हैं तो यहां पर फ्लाइंग के हम बात करें तो फ्लाइंग फिसेस पानी में पूछ के मजबूत इस्ट्रोप की कारणा हुआ बड़े अंस जो होते हैं पंक उप्योग से उड़ान करते हैं हम बॉक्विंग के बात कर हैं तो यहां पर जो करता है तो सिफियूओ के सetus में नीचे का बाग प्यूब के कि किको कि नादे हैं करें हम तो कि क्रॉलिंग की हम बात करें तो जो होता है लोफिया स्पेक्टरल फिंस सी बॉटम के रंगने के लिए उप्योग करती है इसकी की बात करें यहां पर हम तो इंडियन जो गॉवीज होते हैं इसना समान नाम है यहां एक पैर पर चलता है क्लैंबिंग की तो क्लैंबिंग जो होता है वह उपेरेकुलर स्पिंस का उप्योग उचे ब्रच्छों पर चलने के लिए करती हैं ब्लॉविंग के हम बात करें तो इल मूट में बॉरो बनाती हैं जो स्नाउट के द्वारा बनाती हैं और यह मजबूत पकड़ के साथ अंदर अंदर चलती जाती हैं लोको मोशन बाइडेफरेंट पार्ट्स तो मस्लियों में चलन में सहाथा करने वाली विविन अंगों का उप्योग होता है जो की निमने हैं पहला हम बात करने तो मायो टॉम्स और चलन की बात करने तो यहां पे तुच्छा की नीचे बोडी वाल की जो होते हैं पॉरियडल मस्ल्स जो होते हैं शरीर की पैशी न्यास का इतिकांज भाग बनाती हैं एक तुच्छा विहिन डोग फिश में एक संखला में वेसीत त्यडी मेडी मस्ल्स जो होते हैं वो बैंड दिखा देते हैं यह मजबूत से उची उतक से बने सैप्टा योष्ट मचली तो पकार के पेश्चें पाजाते हैं पहला है वाइट मिसल्स फेज एंड डार्क मुसल्स कि यहाँ पर हम वाइट मसल्स की बात करें तो वाइट मिसल्स हलके रंग और रहें और शरीर से में अधिक पाजाते हैं यहें नाइंडियेपरसेंट उछाशियोर की हो में इस्टेंडर्ड मसलस पाएं तर्डारब मसलस जो होते हैं नाल रणके होते हैं इनमें मायग्रॉबिन पाएं इसलिए इने प्रेंट मसल्स कहते हैं और तीसेमर मसल्स जो है मसल्स जो दो systematically मसल्स अप दफिन यहां पर तेगी के समान आयुदमित पंक का उप्योग स्टेरिंग के लिए किया जाता है यहां पर फिन्रेस के बेस पर पीड मसल्स पा जाते हैं जो की चिपके रहते हैं पंक पेशियं जाज तर डार्क मसल्स होते हैं कि चर्व नमर जो है कि मेकनीजम और लोकोमोशन की हम आप बात करें तो बोडी मुवमेंट ड्यू टू अल्टरनेट एक्सपेंशन एक्सपेंशन एंड कंट्रेक्शन ओफ द्या फिस ओफ दी मायमर्स तो यहां पर हम बात करते हैं बहुत सारे विग्यामिक के अनुसार इल जैसे वास्तिक आगे की और स्रेडिक दाप के द्वारा पाने में आगे बढ़ती है क्योंकि जल उसका चलने का माध्यम है पाने में गति पेसी और पुछी श्ट्रोक द्वारा होता है यहां गति पहले कुछ मायमर्स के संकुचन के द्वारा होते है जिससे मचली जो होते है जिससे मचली की पूर वरती जो सरीर हो है वो मुड़ जाती है मुड़ जाती है या कारूप बैकवार्ड में हो जाता है हो जाता है जहां सीरियल मसल्स के अल्टरनेट कंट्रेक्शन के द्वारा तरंग पढ़ा जाती है जिससे मचली में मुए है कि अश्यम है मसली में मसल्स सेःग्मेंट जो होता है में द्वाराउत पनं होने वाली वेकवार्डर सेकेंड्री और आपोजीट साइड मशली आगे बढ़ते हैं क्योंकि शक्रेइस फाल पर जो दबावँ पड़ता है उसके ख़र सेकेंड जो है प्रेंड है मैं जोती ही मशली में चरनल पंक की द्वारा यो मशले, विशल जलक्षण है यहीigen मशलीों में पंक पंक का उ स्नक करे नंपम ंस्यक्तis है μέš हाँ हाटा दिय जाए तो तर्याव़ा पड़ता है केवल पुछी हे पंक हटा दिया जाए तो तर्याव़ा पड़ता है पंक मशली के मुख्य चलन अंग हैं इससे मशली की गदी बढ़ती है तीसरा जनमर्ज टोपिक हो है The moment moment caused by the action of of jets of water explained from the gill opening respiration यह विदी कुछ समय के लिए driving के के लिए होती है जिससे शरीर के आगे बढ़ता इस विदी में उच्चकती के लिए मशली की सरीर की पेशी की रियाई-धाराओं के तवारा होती है शरीर के फिक्ष। इससरीर के जो फिक्ष। होते है कि बीच अधिक strengthful jets आते हैं जिससे बोड़ी आगे बढ़ती है जिससे बोड़ी आगे बढ़ती है एक इस्तान से दूसरे इस्तान तक जाती है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाती है Ooh जा सकते हैं दूसरा जो है मश्भी की कारण migration होता हैं आई रहा किया में पूर्ण मंहां होती है चौश 거죠 नूमर अन्ए iस्थान पर पहुषने पर दूसरी मश्भी से लुजाने से नई प्रझाती बन जाती है ये छारद नुम्मर चलन के अधार पर नई प्राजतियां को ढूड़ा दे रहा है यहां पर इस्प्रेंस बुक के हम बात करें तो फिस औन फिस्रीस बुक बाई डॉक्टर क्यूजेश शमी